चोकलेट सोस बहुत सारी चीजों में यूद होती है हमने यहाँ पर यह का पानी लिया है पानी में हम एड़ करेंगे 3 टेबल स्पून शुगर कीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे अब हम इसमें साथी एड़ करेंगे 3 टेबल स्पून कोको पॉर्डर साथी हम इसमें 1 टेबल स्पून कॉन फ्लॉर डालेंगे लगतार चलाते हुए लो फ्लेम पर हम इसको 5-7 मिनट तक पकाएंगे जब तक कि यह ठिक ना हो जाए यह देखिए आप देख सकते हैं यह ठिक हो गया है गैस को हम ओफ कर देंगे हमारा चौकलेट सोस एकदम से रेडी हो गया है एकदम मार्किट जैसी ठिक चौकलेट सोस कितना इजीली आप घर में रेडी कर सकते हैं आप दे देखा तो इसको आप बहुत जंगा यूज़ कर सकते हैं आप इसे अपनी किसी भी मन पसंद आईस्क्रीम के साथ ले सकते हैं आप इसको केक के साथ में डाल सकते हैं तो आप इसको इजी ली घर पर रेडी कर सकते हैं